Hello friends, welcome to our YouTube channel phone fix Hyderabad. दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, जैसे हमारे चैनल पे कोई भी नया वीडियो अपलोड होगा इमीडिएटली आपके पास उसकी नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी। पिछली बार मैंने एक और वीडियो डाले हैं, जैसे कि फ्रेंड्स आज देख सकते हैं OWON का डिजिटल मल्टीमीटर लेके आया हूँ मैं आपके पास। ये मल्टीमीटर जो है फ्रेंड्स, अगर आप पीसी से कनेक्ट करना चाहते हैं और पीसी में भी लगा के देखना चाहते हैं तो उनके लिए बहुत अच्छा मल्टीमीटर है ये। हर एक टेक्नीशियन को लेने की ज़रूरत नहीं है। आप ये मल्टीमीटर का भी रिव्यू करेंगे पूरी तरह से, अच्छे से देखिए, बहुत अच्छा मल्टीमीटर है और इसमें आप पीसी से भी अच्छे से कनेक्ट करके चेक कर सकते हैं। और इसमें आपको साउंड बहुत अच्छा है, थोड़ा सा महंगा है बट हर एक टेक्नीशियन को इसको लेने की ज़रूरत नहीं है। तो गाइस, इससे पहले मैंने एक डीसी पावर सप्लाई की वीडियो बनाई है, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, जो कि दस एम्पियर तीस वोल्ट का डीसी मशीन है। ये बहुत ही अच्छा है, लेटेस्ट आ चुका है, क्योंकि नए मॉडल्स में इसको यूज़ करना पड़ेगा आपको। आई बटन में भी लिंक दे दूंगा, हो सके नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा। इसका वीडियो पूरा एंड तक देखिए। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं OWON के डिजिटल मल्टीमीटर की, पूरा वीडियो देखिए। चलिए गाइस, शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। तो यहाँ पे सबसे पहले इसको अनलॉक कर लेता हूँ मैं, और देखिए यहाँ से इसको अनबॉक्स कर देते हैं, इसको ओपन कर देते हैं। OWON डिजिटल मल्टीमीटर, जैसे कि आप देख सकते हैं फोटो में दिख ही रहा है, ये एक नया ब्रांड है, नया कंपनी है। इस तरह के काफ़ी सारे टूल्स आते रहेंगे फ्रेंड्स, तो हम आपको दिखाते रहेंगे नए नए टूल्स क्या क्या मार्केट में आ रहे हैं, क्योंकि अपडेट हो रही है, मोबाइल इंडस्ट्री बढ़ रही है और आप लोगों को इसके बारे में नॉलेज होना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, ये जो मैंने मंगाया है रामराज सर से मंगाया, इनका कार्ड यहाँ पे है अवेलेबल, और एक छोटा सा गिफ्ट भी इन्होंने दिया था, उसके लिए मैं thanks करना चाहूँगा। Ramraj repair tool dot com अगर आप मारेंगे तो उनकी वेबसाइट मिल जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले हमको एक मिल गया प्रिंटर केबल, जो कि लैपटॉप या पीसी के साथ कनेक्ट करना होगा, ताकि इसका डिस्प्ले जो है आपको लैपटॉप या पीसी में आप आराम से देख सकते हैं। और यहाँ पे पावर केबल है, इसके लिए देख सकते हैं नॉर्मल सा पावर केबल है। और यहाँ पे दो प्रोब्स हैं जो कि रेड और ब्लैक कलर के हैं, और ये बहुत ही अच्छे क्वालिटी के हैं। जैसे मैंने इसको देखा, नॉर्मली हर मल्टीमीटर के साथ आपको दिख जाएंगे ये। तो अभी निकालते हैं फ्रेंड्स, जिसके लिए हमने बॉक्स खोला है। ये देखिए नया मल्टीमीटर कितना प्यारा और सुंदर लग रहा है फ्रेंड्स, मुझे तो बहुत अच्छा लगा देखने में। और देख सकते हैं OWON का है ये, X D M one zero four one इसका मॉडल है, और पचपन हज़ार काउंट्स यहाँ पे बता रहा है इसके। और ये इसके सारे स्विचेस है। ये आपको D C voltage, A C voltage check करने के लिए यहाँ पे Buzzer, diode mode, resistance आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। रजिस्टर यहाँ पे कैपेसिटर के लिए एक अलग से बटन दिया गया है। फ्रिक्वेंसी इसमें चेक कर सकते हैं, टेम्परेचर इसमें चेक कर सकते हैं। ये ऑन ऑफ स्विच के लिए है, अगर आपको बंद करना है, चालू करना है। यहाँ पे रन करना है या रोकना है, स्टॉप करना है उसके लिए। बाकी रिकॉर्ड भी कर सकते हैं आप जो भी। और यहाँ पे मिली, यहाँ पे एम्पियर चेक करना है तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं एम्पियर और milli ampere, six hundred milli ampere. और यहाँ पे आपको नॉर्मल से कॉमन और रेड प्रोब मिल जाता है यहाँ पे लगाने के लिए। तो इस तरह के दो प्रोब्स है। तो चलिए सबसे पहले इसको लगा लेते हैं फ्रेंड्स, ताकि देर ना करते हुए, आपका टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। ये एक नया टूल्स है, नया टूल मार्केट में आया, चाहे तो आप ले सकते हैं। ब्लैक हम कॉमन में लगा लेंगे। और पीछे साइड यहाँ पे देख सकते हैं पावर केबल के लिए एक ऑप्शन रखा गया है। और यहाँ पे आपको जो प्रिंटर केबल का केबल होता है यहाँ पे लगाना है, ताकि आप इसे लैपटॉप या पीसी कंप्यूटर में भी आप लगा के देख सकते हैं। अगर आप कहीं ट्रेनिंग वगैरह दे रहे हैं, कुछ बताना चाहते हैं डिस्प्ले में, तो ये सारा आपको डिस्प्ले में भी फंक्शन दिख जाता है फ्रेंड्स। तो हमारे लिए बहुत अच्छा है, ताकि स्टूडेंट्स को हम बहुत ईजिली एल सी डी में लगा के हम बता सकते हैं, चाहे हम चेकिंग वगैरह जो भी कर रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले इसको ऑन कर लेते हैं। इसका प्लग जो है मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ सॉकेट में, और जो इसका प्रिंटर केबल है उसको मैं लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर ऑन ऑफ स्विच है, इसको ऑन करते हैं। सबसे पहले ये ऑन ऑफ स्विच को दबाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका डिस्प्ले स्टार्ट हो चुका है। और डिस्प्ले पे डायरेक्टली यहाँ पे इस तरह से आ जाएगा। और अभी मैं यहाँ पे प्रिंटर केबल लगा लेता हूँ। जैसे मैं प्रिंटर केबल लगा लूँगा, यहाँ पे लैपटॉप या डेस्कटॉप में आपको एक सेटअप इंस्टॉल करना है जो कि आपको OWON की वेबसाइट में मिल जाएगा। तो मैं कैसे कहाँ से इंस्टॉल करना है वो भी आपको बताऊंगा। अगर आप ये मल्टीमीटर लेते हैं तो नीचे कमेंट करें, मैं आपको उसका डाउनलोड की लिंक भी नीचे दे दूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे, कितना अच्छा इंटरफेस है इसका। बहुत ही लाइट वेट है, थोड़ा सा महंगा है बट थोड़ा सा महंगा है बट लाइट वेट है और अच्छा भी दिख रहा है देखने के लिए। एक मल्टीमीटर डिजिटल टाइप मार्केट में आ चुका है गाइस। कितने चेंजेस आ चुके हैं मार्केट के अंदर। नॉर्मल एक सौ दो सौ रुपये मल्टीमीटर भी आया करता था, अभी हज़ारों में मल्टीमीटर आ रहा है। ये दस हज़ार के आसपास इसका रेंज है। आप शायद ये नहीं लेंगे अभी फर्स्ट आप लोग जो है ना आ, ये देख सकते हैं यहाँ पे रेजिस्टेंस की वैल्यू आप चेक कर सकते हैं। डायोड मोड यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। डायोड मोड यहाँ पे साथ में डायोड के साथ इसमें बजर भी आती है, बीप भी बजता है। आ, मतलब इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, साउंड बहुत सॉलिड आ रही है फ्रेंड। जो भी आप इसे लाइन ट्रेस करने में यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगर डी सी वोल्टेज चेक करना है यहाँ पे, ए सी वोल्टेज के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। और कैपेसिटर के लिए एन एफ या माइक्रोफैराड या फिर आप इसे नैनोफैराड यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे फ्रिक्वेंसी जो कि हर्ट्स में आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। और टेम्परेचर कितना है, टेम्परेचर भी आप यहाँ पे इसका कैलिब्रेट करके देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी आप काम कर रहे हैं, अगर वो रिकॉर्डिंग करना है आपको तो यहाँ पे रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन है इसके अंदर।
और यूटिलिटी में ये सारे सेटिंग्स है, बैकलाइट या फिर लैंग्वेज चेंज करना है, क्योंकि काफ़ी सारे अलग अलग देशों में भी इसको यूज़ किया जाता है, तो इन्होंने लैंग्वेज के लिए भी ऑप्शन दिया है। और बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं मिनिमम और मैक्सिमम यहाँ पे मैच के लिए एक ऑप्शन रखा गया है, फंक्शन से मेजर कर सकते हैं आप। चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक साइड में अगर आप देखेंगे तो आपको रेंज सेट करने का ऑप्शन होता है, जो आप अगर रजिस्टर पर रखें हैं तो आप मेगा ओम्स में चेक करना चाहते हैं या ऑटो पे रखना चाहते हैं तो आप ऑटो में भी रख सकते हैं। बाकी आप जो भी आप चेंजेस करना है मैनुअली भी कर सकते हैं या लैपटॉप को कनेक्ट करके वहाँ से भी सारा का सारा फंक्शन आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मैं बढ़ता हूँ अपने लैपटॉप की ओर। सबसे पहले गूगल में जाते हैं और यहाँ पे OWON की वेबसाइट आप देख सकते हैं, O W O N OWON की वेबसाइट है। यहाँ पे आप जाएंगे तो प्रोडक्ट में जाना है और प्रोडक्ट में जैसे आप जाएंगे तो मल्टीमीटर का या डिजिटल मल्टीमीटर आपको दिखेगा। इस वाले ऑप्शन में जाना है, डिजिटल मल्टीमीटर जो कि बेंचमार्क जैसा दिख रहा है यहाँ पे। इसमें जाने के बाद आपको आपका जो मल्टीमीटर है, क्योंकि इनके काफ़ी सारे और भी मल्टीमीटर है इस तरह के और भी प्रोडक्ट्स है, तो आप हमारा जो प्रोडक्ट है OWON का वन ज़ीरो फोर वन, ये वन थाउजेंड प्लस वाली जो सीरीज़ है वो वाला हमको डाउनलोड करना है। और इसमें वन थाउजेंड फोर्टी वन इसका मॉडल नंबर है X D M digital multimeter. तो हम यहाँ से जाते हैं और वहीं से इसका सेटअप फाइल को उठाते हैं। वहाँ पे ये देख सकते हैं आप, इसमें काफ़ी सारी सारे फंक्शंस कैसे यूज़ करना है, क्या यूज़ करना है, उसका लेंथ कितना है, हाइट कितना है, वेट कितना है, सब कुछ इन्होंने ऑलरेडी यहाँ पे बताया है इनकी वेबसाइट में। आप जाकर वहाँ पे भी देख सकते हैं OWON की वेबसाइट में। और ये सारी चीज़ होने के बाद नीचे हम आएंगे, अब देख सकते हैं रिकॉर्डिंग वगैरह सब कुछ डिस्प्ले यहाँ पे शो होगा, पीसीबी कैसा है अंदर, सब कुछ यहाँ पे इन्होंने डिटेल में बताया है। और हमको जो जाना है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन यहाँ पे सपोर्ट के नीचे तीन लाइन जो आप दिख रहे हैं, लास्ट वाला P C software for OWON X D M thousand वाला सीरीज़ है हमारा, तो थाउजेंड वाला सीरीज़ हम इंस्टॉल कर लेंगे। और मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल है तो यहाँ पे पूछ रहा है कि वापस से इंस्टॉल करना है क्या, तो मैं यहाँ पे आ, कट कर दूंगा। और ये जो डाउनलोड हुआ मेरे पास I D M में डाउनलोड हुआ, तो I D M में मैं आपको खोल के बताऊंगा, ये डाउनलोड में नहीं आएगा। तो अभी यहाँ पे नीचे से मैं I D M अभी ओपन करूँगा और यहाँ पे मैं चेक कर रहा था कि कहीं डाउनलोड में तो नहीं चला गया ये, तो डाउनलोड में नहीं गया है। इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर में ये इसका फाइल डाउनलोड हुआ है, जो कि डाउनलोड में कंप्रेस के अंदर मिला मुझे। तो चलिए यहाँ से मैं एक बार I D M open कर लिया हूँ। यहाँ से ओपन फोल्डर करते हैं तो आपको यहाँ लास्ट वाला देख सकते हैं आप, X D M P C software. तो ये देख सकते हैं आप, कंप्रेस में मुझे ये वाला सॉफ्टवेयर मिल गया। इसको राइट क्लिक करके आप एक्सट्रैक्ट कर लीजिए, चाहे सेवन जिप से करें या विनरार से करें। तो यहाँ पे इसका आपको तीन फाइल्स मिलेंगे, एक ड्राइवर वाली फाइल है और एक सेटअप वाली फाइल है। और डी एम एम ई जो है इसका सेटअप फाइल है जो कि मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल है। अगर आपके नहीं है तो यहाँ से इंस्टॉल कर लीजिए। देखिए वापस से इंस्टॉल हो गया मेरे पास से, मैं कट किया पर ये भी ऑलरेडी हो गया। तो ये डिस्प्ले के ऊपर इसका लोगो बन के आ जाएगा और कॉम थ्री में ये कनेक्ट होता है। यहाँ पे आप ऊपर के साइड में आप देखेंगे डी एम एम ई करके सबसे ऊपर एक इसका लोगो बन के आ गया है, जो कि हम उसे एप्लीकेशन भी बोलते हैं खोलने के लिए। तो यहाँ से मैं देख सकते हैं ऊपर से मैं उसे ओपन कर लिया। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये ओपन होने के बाद में अभी कनेक्ट नहीं है मेरा, आ, क्योंकि इसे कनेक्ट करना होता है। जो फर्स्ट लाइन दिख रहे हैं आपको, देखिए ऑलरेडी ऑन है और प्रिंटर केबल मैंने लगा रखा है। यहाँ पे ऊपर जाएंगे और कनेक्ट में आपको एक ऑप्शन आएगा। थोड़ा सा कैमरा हिल रहा है फ्रेंड, थोड़ा सा आप थोड़ा सा ये कर लीजिए। यहाँ पे ऊपर फर्स्ट ऑप्शन कनेक्ट का ऑप्शन है, यहाँ पे देख सकते हैं। कंट्रोल में आप आएंगे, यहाँ पे आपको वाया कॉम थ्री लेना है, आपको वाया कॉम यू एस बी ये लेना है, तो उसमें कॉम थ्री आ जाएगा। तो कॉम थ्री से ये कनेक्ट होगा। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा मल्टीमीटर कनेक्ट हो चुका है फ्रेंड्स। जैसा आप देख सकते हैं दोनों जगह पे आपको दिखेगा, लैपटॉप में या कंप्यूटर में देखना है वहाँ भी देख सकते हैं, यहाँ भी देख सकते हैं। कुछ भाइयों को लग रहा होगा इतना तामझाम क्यों है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको अपडेट होना है तो नई नई चीज़ों को लेना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। फ्यूचर बहुत सारे होते हैं, इस कारण लेना पड़ेगा, क्योंकि ऑर्डिनरी मल्टीमीटर से महंगी चीज़ थोड़ी सी महंगी होती है। यहाँ पे मैं आपको देखते हैं वोल्टेज चेक करके बताऊंगा। थ्री पॉइंट नाइन वन मैंने चार वोल्ट के आसपास यहाँ पे रखा है। तो ये डी सी में मैं इसे सेलेक्ट कर दूंगा सबसे पहले, और यहाँ पे हम वोल्टेज चेक करते हैं। देख सकते हैं वोल्टेज फॉर डी सी current, देखिए सेम कैलिब्रेशन हो गया है, सेम जो डिस्प्ले में दिख रहा है। और मेरे पास डी सी में भी जो है वही मैंने यहाँ पे आ, बता रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं वोल्टेज और डायरेक्ट करंट। देखिए थ्री पॉइंट नाइन मैंने ऊपर सेलेक्ट किया और वही यहाँ पे शो कर रहा है। तो ये बहुत अच्छा काम कर रहा है फ्रेंड्स, मैंने देखा है इसको। थोड़ा सा महंगा है बट अगर आप लेना चाहे तो ले सकते हैं, आपकी मर्जी। बट एक नया टूल मार्केट में आया है, मैंने आपको बता दिया है। वीडियो इस तरह के मैं लाते रहता हूँ, काफ़ी सारे नए नए वीडियोस, इसमें और भी सारा बहुत सारे ऑप्शन है। देखिए अभी मैं पीसी से ही कंट्रोल करूँगा इसे, पीसी से ही अभी मैं चेक करूँगा। बजर की रेंज भी बहुत अच्छी साउंड आती है बजर में भी इसमें। और यहाँ पे मैं एक देखिए डायोड मोड में डाल दिया हूँ तो डायोड मोड में आ गया ये। अगर मैं इसे कंटिन्यूटी मोड में डालता हूँ या कैपेसिटर के मोड में डालता हूँ तो यहाँ पे नैनो फैराड, पिको फैराड या फिर माइक्रो फैराड, कुछ भी आप चेक कर सकते हैं। और इसमें आपको voltage, current, capacitor, diode, resistor, ये सब कुछ करने के ऑप्शन से देखिए जैसे आप चेंज करेंगे यहाँ भी चेंज होता चला जाएगा। जो चीज़ डिस्प्ले में दिखेगी वही चीज़ आपको मल्टीमीटर में भी डिस्प्ले इसका शो होगा। तो ये एक इसको अनबॉक्सिंग करके मैंने आपको बताने की कोशिश की। ये ख़रीदना है आप डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा मैं रामराज सर का, वहाँ से आप ले सकते हैं, उनसे प्राइस पूछ लीजिए। बाकी मैं हर एक को रिकमेंड तो नहीं करूँगा, बट एक अच्छा वाला मल्टीमीटर ज़रूर रखे आपके पास। तो मैंने एक कोशिश की है आपको बताने की।
देख सके आपने देखा ये multimeter कितना प्यारा लग रहा है, सुंदर लग रहा है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। बाकी आपको लेना है ले सकते, अदरवाइज़ आपकी मर्जी। थोड़ा सा महंगा है बट हर एक को लेने की ज़रूरत भी नहीं है। ये जो multimeter है फ्रेंड्स ये थोड़ा सा महंगा है, दस हज़ार के आसपास पड़ता है ये। आप दो हज़ार का ही multimeter ले, लेकिन अच्छा वाला multimeter ले और उसी से काम चलाए। मेरे पीछे देख सकते हैं आप, जब इंस्टीट्यूट में आप आएंगे तो आपको डी एस ओ भी बताएंगे, डिजिटल मल्टीमीटर बताएंगे, या फिर नई एस एम डी जो आ रही है वो बताएंगे। हर एक चीज़ के नए नए, जैसे आप देख सकते हैं परसों मैंने नया डी सी का वीडियो डाला था, उसका भी वीडियो देखिए आप। नए नए टूल्स मैं आपको चैनल पे लाता रहूँगा, वीडियो आपको दिखाता रहूँगा, आप तक चीज़ों को पहुँचाता रहूँगा। हमारी कोशिश ये रहती है फ्रेंड्स कि हमारे जो स्टूडेंट है सब लोग नए नए चीज़ों से वो अपडेट होते रहें, चाहे वो सर्किट की नॉलेज हो, चाहे वो टूल्स की नॉलेज हो, सब में आपको अपडेट करेंगे। तो इस तरह के वीडियोस हम लेकर आते रहते हैं फ्रेंड्स आपके लिए। आप लोग ज़रूर देखें इसको, दूसरे भाइयों तक पहुंचाएं, टेक्नीशियन भाइयों तक इस वीडियो को, ताकि वो लोग भी इस वीडियो से अपडेट हो सके। आप ज़रूर इस वीडियो को देखें। वीडियो अच्छा लगा फ्रेंड्स ज़रूर लाइक करें और शेयर करें। नीचे अपना प्यारा सा कमेंट ज़रूर दें, ताकि और भी वीडियोस मैं यहाँ से इस तरह के लाता रहूँगा, आप सबको अपडेट करता रहूँगा, चाहे वो सर्किट की नॉलेज हो, चाहे आपको नए नए कोई अपडेट हो। वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना फ्रेंड्स। बहुत मेहनत लगती है इसको बनाने में, काफ़ी टाइम लगता है एडिटिंग के लिए, वीडियो बनाने के लिए। आ, आपका प्यार ही है जिसके लिए हम नए नए वीडियोस बनाते रहते हैं। Thank you very much friends video देखने के लिए।